साक्षी, TDS की entry पास करनी है, कौन से voucher में पास हो? General voucher में सबसे पहले ज्यां करोगी? सबसे पहले, sir, voucher में जाएंगे sir आकि sir, हम लोग General voucher में जाएंगे और वहाँ फिर हम लोग एक लेटर बनाएंगे Interest and Fixed Deposit का बना हो किस गूर्प में डालेंगे? सर इसको अब TDS यहां से केबल करेंगे और इसको हम अप्लि केबल का option दबाकर के और फिर define में जो FD का भी nature of payment बनाना पड़ेगा जो पहले से बना हुआ है FD के नाम से हम इसको यहां पर fix करके और फिर enter कराके laser को pass करेंगे इसके बाद हमें यहां पर वो amount डालेंगे, जो हमें यहां पर deduct कराने है, हमें 2,000,000 का amount रखा है, इसके बाद से फिर हम उस creditor party का laser बनाएंगे, जो यहां पर इसको salary creditors में, यहां से इसको apply cable करना पड़ेगा, इसके बाद से हम इसके लिए वो deducted TDS in same voucher के लिए का option select करेंगे, और फिर TDS in same voucher का option yes कर देंगे, फिर उपर आएंगे, और यहां से हम जो pen card का detail है, उसको बनेंगे, बिना पर pen card भरे हुए, हमारा बो TDS 20% होगा, और अगर pen card लग जाएगा तो 10% होगा, अब यहां पर इसको yes करेंगे, यहां पर pen card effective date और name of pen आपका दिखा द 80,000 शो कर रहा है, इसके बाद से हम इसको फिर enter करेंगे, और यह जो 20,000 डिड़क्ट रिया है, वो उसे पर दिखा देगा, और फिर यहां पर हम एक और laser बनाएंगे, जो हमें बना होगा, TDS on fixed deposit के नाम से, और इस TDS on fixed deposit को हम यहां पर active कर देंगे, और हमारा जो 20,000 रुप